मान लो तो हार है, ठान लो तो जीत है। नमस्कार, मैं हूं योगी और आप देख रहे हैं चैनल English Yogi. आज है जनवरी फर्स्ट। सबसे पहले आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं, इस उम्मीद के साथ कि यह वर्ष आप सभी के लिए खुशियों से भरा हो, नित नई उन्नति, नित नई ऊंचाइयों को आप छुएं, अपने करियर के हर एक गोल्स को आप पूरा करें। इन शुभकामनाओं के साथ बात ये कि आज है तारीख फर्स्ट और आपके लिए जो UGC NET examination की तारीख है वो 20 फरवरी से 10 मार्च, सॉरी 21 फरवरी से 10 मार्च, यानी कि आज से, आज का दिन लेकर के 21 फरवरी के ठीक पहले तक टोटल 51 डेज़ हैं। हमने क्या माना, 50 डेज़, और 50 डेज़ में आपको जेआरएफ अचीव करना है। तो कैसे होगा ये टास्क? काफ़ी टफ है क्योंकि अभी अभी जस्ट आपने एग्ज़ाम दिया, कुछ का नेट क्वालिफाई हो गया है, जेआरएफ चाहते हैं, कुछ का नेट भी नहीं हुआ है और उनका भी टारगेट अल्टीमेटली जेआरएफ है, और कुछ कम एम्बिशियस होंगे तो वो सोच रहे होंगे कि कम से कम ना जेआरएफ हो तो नेट हो जाए। आप में से कुछ ऐसे हो सकते हैं जो लगातार प्रिपरेशन में हो, कुछ ऐसे होंगे जो बिल्कुल फ्रेशर होंगे, अभी-अभी एमए में एडमिशन लिया है और एमए का हाफ ईयर आपने एंड किया है, और अगर हाफ ईयर आपने एंड किया है तो निश्चित रूप से आप भी अप्लाई करिए। क्यों करिए? क्योंकि आपको ये देखने का मौका मिलेगा कि एग्जामिनेशन कैसा था, पेपर किस लेवल का आ रहा है। मानते हैं बहुत तैयारी आपकी नहीं होगी, बहुत आप उस लेवल पर नहीं होंगे, या फिर आप में कुछ ऐसे भी होंगे जिनका एक साल एमए का कंप्लीट हो गया होगा, कुछ का दो साल कंप्लीट हो गया होगा, थोड़ा बहुत प्रिपरेशन की होगी, थोड़ा नहीं की होगी। तो हर एक सिचुएशन में सभी के पास समय कितना है, 50 दिन। जिन्होंने पढ़ रखा है उनके लिए है कि 50 दिन में किस तरीके से उस पढ़े हुए को रिवाइज़ करना है और याद रखना है। जो कुछ नहीं पढ़े हुए हैं, जो बिल्कुल फ्रेशर हैं, उनके लिए सवाल ये है कि किस तरीके से पूरे सिलेबस में से कुछ ना कुछ ऐसा पढ़ लिया जाए जो कि हमारे एग्जामिनेशन में काम आ जाए। तो एक 50 डेज़ के टारगेट के साथ हम लोग बिगिन करेंगे। क्लासेस लाइव नहीं होंगी, रिकॉर्डेड ही होंगी, जैसा मैंने वादा किया था। एटलीस्ट मिनिमम वन क्लास, एक क्लास हर रोज़ आपको मिलेगी, और पॉसिबिलिटी बढ़ी तो एक से ज़्यादा क्लासेस भी हम लोग बढ़ाएंगे। देखिए, हम लोगों की क्लास में जो दो बाधाएं हैं जो मुझे अभी दिख रही हैं, और अगर गिने तो तीसरी। पहली ये है कि पीपीटी या जो भी आपको हमें पढ़ाने के लिए उपयोग में आती है वो बनना। दूसरा, हमारे पास की इंटरनेट की उपलब्धता, उसकी स्पीड, क्योंकि इस समय मैं गांव में हूँ। और तीसरी जो बात है जो सबसे महत्वपूर्ण है, मेरा अपना स्वास्थ्य, जो कि आजकल कम ठीक चल रहा है, कम स्टेबल चल रहा है। आज मैं ये क्लास रिकॉर्ड करना नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि अगर ऐसे ही करेंगे तो कैसे हो, तो मैंने स्टार्ट किया है। उम्मीद करूँगा, कोशिश करूँगा कि पचास दिन पूरे हों बिना किसी व्यवधान के, कम से कम पचास घंटे की क्लास आपको मिले। और अगर पचास घंटे भी ठीक ठाक से हो गए तो इस बात की उम्मीद रखूँगा कि आपके कम से कम वो सात यूनिट जिन्हें मैं इम्पोर्टेंट कहता हूँ वो मैं कंप्लीट कर दूंगा एक रैपिड रिवीजन के रूप में। तो चलते हैं साथ साथ। आपको दो काम करना है, क्लास भी पढ़ना है और साथ ही साथ अपना नोट्स भी रिवाइज़ करना है। तो आज की शुरुआत करेंगे, आज केवल दस क्वेश्चन करेंगे और ये संख्या लगातार बढ़ेगी। और केवल ये क्लास उन स्टूडेंट्स के लिए नहीं इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण होगी जो UGC NET एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। अगर कोई ऐसे स्टूडेंट हैं जो बीए थर्ड ईयर में हों, आगे वो इस बात की उम्मीद रखते हैं कि किसी अच्छे विश्वविद्यालय से वो एमए करना चाहते हैं, उसका एंट्रेंस देंगे, या जिस भी विश्वविद्यालय से वो एमए करना चाहें तो उसके लिए भी ये क्लास बहुत ही फ़ायदेमंद होगी एमए एंट्रेंस के लिए। या फिर जो स्टूडेंट्स नेट कर चुके हैं, जेआरएफ कर चुके हैं, they are sitting for job, higher education की जो जॉब्स हैं, वैकेंसीज़ हैं, उनके लिए जो एग्जामिनेशन में बैठ रहे हैं, जैसे यूपीएचईएससी है, एमपीएचईएससी का, एमपीपीएससी से भी हायर एजुकेशन का फॉर्म आया है, तो उन सभी के लिए ये क्लासेस जो 50 क्लासेस हो रही हैं ये बहुत ही शानदार होंगी, बहुत ही महत्वपूर्ण होंगी। तो बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक जो मैंने आप लोगों से उम्मीद की थी वो फिर से मैं बता रहा हूँ, लगातार क्लासेस में आपको भी बताऊंगा कि आप में से मुझे कोई दो वॉलंटियर चाहिए जिनके पास एटलीस्ट कोई एक लैपटॉप कंप्यूटर हो, ताकि वो कुछ मैं जो बताऊं वो उस कंप्यूटर पर आधे घंटे, एक घंटे, डेढ़ घंटे का समय दे करके मेरे लिए कुछ काम कर सकें। उसके बदले में मैं उन्हें क्या दूंगा वो मैं उन्हें बताऊंगा। अगर आप वॉलंटियर करने के लिए रेडी हैं तो please do message me, do call me. और आज की क्लास शुरू करते हैं। आज पहली क्लास है, केवल दस क्वेश्चंस हमने लिए और रैंडम क्वेश्चंस हैं ये दस के दस। आगे की क्लासेस में दो तरीके होंगे, कुछ तो रैंडम क्वेश्चंस होंगे, कुछ पूरे के पूरे पेपर्स होंगे और साथ ही साथ कुछ ऐसी क्लासेस रहेंगी जो टॉपिक वाइज क्वेश्चंस पर बेस्ड होंगी। ठीक है, रैंडम क्वेश्चंस, क्वेश्चन पेपर्स और टॉपिक वाइज क्वेश्चंस। और आज के ये जो दस क्वेश्चन हैं, ये दस के दसों क्वेश्चन 2016 में जो हिमाचल पीएससी का एग्जामिनेशन हुआ था, ठीक है, हिमाचल सॉरी हाँ हिमाचल पीएससी का जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम हुआ था, वहाँ के पेपर से 2016 के 2016 के पेपर से मैंने ये सारे के सारे क्वेश्चंस लिए हैं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि ये बहुत ही हेल्पफुल होंगे और शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस की। और ये दस क्वेश्चंस करेंगे, इन्हीं दस क्वेश्चन से बातचीत आगे बढ़ेगी और आने वाले दिनों में, आने वाले समय में ये कारवां जो है वो दस क्वेश्चन से बढ़ करके आगे कई सारे क्वेश्चंस तक चलेगा और आपको आपकी सफलता तक पहुंचाने में बहुत ही कारगर साबित होगा। तो पहला क्वेश्चन आज का लेते हैं और पहला क्वेश्चन है, What was the prize for the best storyteller among the pilgrims in the Canterbury Tales? So question है, आंसर भी आपको मिलेगा, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा डिस्कशन। क्वेश्चन कहाँ से है? क्वेश्चन है कैंटरबरी टेल्स, ठीक है। और यहाँ पर एक बात ध्यान में रखिएगा कि जो कुछ क्वेश्चन है, क्वेश्चन से ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पर वो डिस्कशन है जो मैं यहाँ आपके साथ करने वाला हूँ। यानी कि जो भी बातचीत होगी वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगी आपके लिए, ठीक है। किसी प्रश्न से ज़्यादा जो यहाँ पर डिस्कशन होगा वो आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। तो कैंटरबरी टेल्स किसका वर्क है? दैट इज़ जाफरी चासर, ठीक है। एक ये भी क्वेश्चन हो सकता है क्योंकि इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं। राइटर वर्क का ये बहुत कॉमन वर्क है, आप में से हर कोई जानता होगा। सेकंड थिंग, इसका जो प्रीफेस है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसको कहते हैं प्रीफेस टू कैंटरबरी टेल्स। क्या कहते हैं भैया? प्रीफेस टू कैंटरबरी टेल्स, ठीक। और एक मिनट, ठीक है, प्रीफेस टू कैंटरबरी टेल्स, ठीक है। और तो प्रीफेस टू कैंटरबरी टेल्स बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा आपके लिए। सॉरी, ये मैं थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है, चलिए। तो एक तो हो गया चासर राइटर का नाम, दूसरा इसका प्रीफेस।
ठीक है, प्रीफेस में इन्होंने क्या दिया है, कुछ पिलग्रिम्स के, अ, जो इसमें 29 pilgrims and, uh, Chaucer and Hary Bailey. Harry Bailey कौन था? Harry Bailey was the host of the inn. अब इनका नाम क्या था? टबार्ड इन। ठीक है, तो यहाँ पर कई सारे क्वेश्चंस हम लोग एक साथ टच करते जा रहे हैं। पहला, पिलग्रिम्स की संख्या क्या है? 29 प्लस 1 प्लस 1 टोटल 31। ठीक है, क्वेश्चन कंट्रोवर्शियल है, कई बार पूछा गया है और हर बार इसका आंसर रिजेक्ट होता है आंसर की में। ठीक है, thereafter total number of tales 24 लिखी गई हैं, बाकी इनकम्प्लीट वर्क है। इन 24 में 20 कंप्लीट हैं, ठीक है, और 4 इनकम्प्लीट हैं। बात समझ में आ गई? 4 इनकम्प्लीट हैं, 20 कंप्लीट हैं, टोटल नंबर ऑफ पिलग्रिम्स। अच्छा, अब क्वेश्चन बनता है कि टोटल प्लान कितना था। टोटल प्लान था 4 स्टोरीज बाय अ नरेटर, ठीक है, एक नरेटर के द्वारा 4 स्टोरी, 2 जाते समय 2 आते समय, तो 31 प्लस 4, ठीक है, तो 124 स्टोरीज का पूरा प्लान था। अब ये भी मैटर थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, ठीक है, कुछ कहते हैं कि ये जो एक है हेरी बेली जो है उसको नहीं सुनाना था, वो 120 का है, तो या तो आपका आंसर 120 होगा या तो आपका आंसर च-, 124 होगा। अगर दोनों ऑप्शन में है तो फिर कोई भी एक लगाइए, क्वेश्चन रिजेक्ट होना पक्का है। ठीक है, तो ये इतने क्वेश्चन हुए, हम लोगों ने समझा। प्रीफेस है, प्रीफेस में उन कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन है और टोटल 24 स्टोरीज़ हैं, 4 स्टोरीज़ अनफिनिश्ड हैं, इनकम्प्लीट 4 स्टोरीज़ हैं और टोटल 124 स्टोरीज़ का प्लान था। 31 पिलग्रिम्स है। कहाँ जा रहे थे? एक, अ, पिलग्रिमेज है जिसको कहते हैं थॉमस ए बेकेट का pilgrim shrine, shrine of Thomas a Becket who was a martyr saint in Christianity, that was situated <coughs> sorry that was situated in Canterbury, जो कि कैंटरबरी में सिचुएटेड था, वहीं ये सारे जा रहे थे। एक क्वेश्चन और बनता है, फैक्चुअल क्वेश्चन है कि इनका नाम क्या था जहां पर वो पिलग्रिम्स रुके थे। The inn was Tabard Inn, ठीक है, टैबार्ड इन था और उस टैबार्ड इन का जो ओनर था, होस्ट था, उसका नाम था मिस्टर हेरी बेली। ठीक है, तो ये इतने सारे क्वेश्चंस हैं। अब वहाँ हुआ क्या कि 29 pilgrims plus writer Chaucer and the host were there, और उन 29 पिलग्रिम्स को, uh, बातचीत में इन लोगों को पता चला that they were going to holy pilgrimage of martyr Saint Thomas Becket in Canterbury. तो the writer and the host both दोनों उनके साथ हो लिए and thereafter they started pilgrimage. और उस यात्रा को हल्का बनाने के लिए उन लोगों का प्लान था कि वो स्टोरीज़ कहेंगे, हर एक जो पिलग्रिम है, जो यात्री है, वो एक स्टोरी कहेगा। दो स्टोरी जाते समय, दो स्टोरी आते समय, चार चार स्टोरीज़ कहनी थी। और पहला जो स्टोरी टेलर था वो था नाइट, ठीक है। और कंप्लीट वर्क नहीं है इसलिए सारी स्टोरीज पूरी नहीं हुई। और उनमें जो होस्ट था मिस्टर हैरी बेली, उनको जो है इस पूरी स्टोरी टेलिंग का जज बनाया गया था। और बीइंग अ जज, अब जज था, स्टोरी टेलर था, उनको ये फाइंड आउट करना था who is the best story teller, कौन सबसे अच्छी कहानी कहता है। और जो भी बेस्ट स्टोरी टेलर होगा उसके लिए एक रिवार्ड था। अब वहीं से प्राइज़ यहाँ पर बात की गई, ये वहीं से ये क्वेश्चन निकला कि भाई उस बेस्ट स्टोरी टेलर के लिए प्राइज़ क्या था। The prize was option B, a supper, ठीक है। एक जितने बाकी के जितने पिलग्रिम्स होते उनकी तरफ से एक फ्री सपर दिया जाता, ठीक है। तो ये आपका आंसर भी हो गया और इतना सारा हमने डिस्कशन भी किया। आगे बढ़ेंगे, दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि who wrote in prose the history of Richard second, ठीक है। The history of Richard second किसने लिखा? It was written sometimes in fifteen sorry sixteen century, sixteen century में लिखा गया था। और ये 1512 से 1519 तक इनका शासन था मिस्टर रिचर्ड सेकंड का। तो ये लिखा किसने? अब प्रोज में लिखा, एक तो यहीं से आपको मिल जाएगा। ये आपको बड़ा अच्छा क्लू दिया है प्रोज में, ठीक है। आपको ये दिमाग में आना चाहिए कि ये मार्लो ड्रामा लिखता था, शेक्सपियर ड्रामा लिखता था, स्पेंसर पोएट्री लिखता था। ये क्या लिखता था? पोएट्री लिखता था। ये ड्रामा लिखता था। ये क्या लिखता था? ड्रामा लिखता था। बचे कौन? मिस्टर थॉमस मूर, ठीक है, थॉमस मूर, क्या नाम इनका पूरा? थॉमस मूर। फेमस वर्क आप क्या मिला है इनका? यूटोपिया, ठीक है, थॉमस मूर का यूटोपिया। और इन्हीं का दूसरा वर्क है the history of Richard second, ठीक है, the history of Richard second लिखा किसने है? थॉमस मूर ने, ठीक है। That is a prose work of history, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट वर्क। अब इस तरीके का हिस्ट्री ऑफ रिचर्ड सेकंड जैसा है, ऐसा किसका वर्क है? तो एक और ध्यान रखिएगा, इनका एक प्ले है drama, Richard sorry Edward second, Edward second is a drama by Marlowe. और विलियम शेक्सपियर ने तो नंबर ऑफ हिस्ट्री प्लेज लिखे हैं, जिसमें से भाई बहुत सारे नाम हैं, हेनरी फोर्थ है, हेनरी फिफ्थ है, हेनरी सिक्स्थ है, हेनरी एट्थ है, बहुत सारे history plays, number of ten, ten history plays William Shakespeare ने लिखे हैं। तो उन पर चर्चा अभी बाद में करेंगे, अभी फ़िलहाल इतना ही इसमें समझेंगे, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third, in which play of Shakespeare does Hippolyta appear. अब एक कैरेक्टर है हिपोलिटा, ठीक है, किस प्ले में ये अपीयर होती है, किसके प्ले में, विलियम शेक्सपियर के किस प्ले में हिपोलिटा अपीयर होती है। आपके सामने चार ऑप्शन है, the Tempest, Midsummer Night's Dream, Titus Andronicus, Much Ado About Nothing. तो इन चारों को ब्रीफ आउटलाइन करें, आपका आंसर मिल जाएगा और चार थोड़ा सा आपको मेमोराइज हो जाएगा। Tempest last play of William Shakespeare, या यूँ कहें कि one of the last plays, ठीक है, वैसे इसको लास्ट प्ले कंसीडर किया जाता है मोस्ट ऑफ हिस्टोरियंस के द्वारा। और ये कहानी किसकी है, ये प्रॉस्पेरो की कहानी है। उसकी एक बेटी है मिरांडा, ठीक है, और उसका भाई है एलांसो, और वो मिल करके उसका जो ड्यूक, जो प्रॉस्पेरो है वो ड्यूक होता है, उसका जो ड्यूकडम था उसको छीन लेता है और बाद में वो किसी तरीके से एक इनहेबिटेड आइलैंड पर पहुंचता है। वहाँ पर एक विच थी, उसको मार करके और अपनी मैजिक के ज़रिए उसको उस आइलैंड को कैप्चर करता है और वहाँ पर रहता है। और प्ले जो बिगिन होता है वो समंदर में एक तूफ़ान के साथ बिगिन होता है। उस तूफ़ान में एक जो जहाज़ है वो फंसा हुआ है, उस पर कुछ लोग हैं और फिर उस जहाज़ में से जो लोग हैं उनको बारी बारी से एरियल की हेल्प से वो अलग अलग प्लेसेस पर लाता है और उनमें एक फर्डिनेंड है। कौन है? फर्डिनेंड, ठीक है, फर्डिनेंड है। उसको एक सॉन्ग गा करके लाता है, बहुत फेमस सॉन्ग है एरियल का, full fathom five where where thy father lies, ठीक है। तो उस गाने को गा करके एरियल जो है उनको लाता है और मिरांडा के सामने जब फर्डिनेंड आता है पहली बार, मिरांडा उसको देखती है, then she speaks, she utters that brave new world, ठीक है, जहाँ से उन्होंने उस नावल का टाइटल लिया ब्रेव न्यू वर्ल्ड, ठीक है। और ब्रेव न्यू वर्ल्ड कहता है और मतलब उसको बड़ा आश्चर्यजनक आश्चर्य होता है। उसने अपने फादर के अलावा किसी ह्यूमन बीइंग को देखा ही नहीं था अपने जीवन में। तीन साल की थी तब वो आ, उस टूटी हुई नाव से इस इनहेबिटेड आइलैंड पर आ गई थी और आज तक उसने कोई ह्यूमन बीइंग नहीं देखा। And finally end of the play जो प्रॉस्पेरो है उसको अपना ड्यूकडम वापस मिल जाता है। कैलिबन के लिए उस आइलैंड को छोड़ करके वो चला जाता है एंड फर्डिनेंड एंड मिरांडा की मैरिज होती है, हैप्पी एंडिंग होती है प्ले की। एक रोमांटिक प्ले है, कॉमेडी है।
There after दूसरा है Midsummer Night's Dream, this is also comedy, एक कॉमेडी है, रोमांस है। uh, ये कहानी है, इसमें uh, पहले तो दो फ्रेंड्स हैं, दो लड़कियां हैं, they are in love, ठीक है। तो कौन है? Hermia and Hermia, Helena, Lysander and Demetrius, ठीक है। तो Hermia and Lysander both are in love, but Athens में बेस्ड है ये प्ले, तो एथेंस का एक रूल है कि लड़की अपने फादर के विल के अगेंस्ट, फादर की इच्छा के अगेंस्ट मैरिज नहीं कर सकती, और उसका जो फादर है वो लाइसेंडर को लाइक नहीं करता है, लाइसेंडर से उसकी मैरिज नहीं करने देना चाहता और वो डिमेट्रियस से उसकी मैरिज कराना चाहता है। ये मामला जाता है ड्यूक के पास, ड्यूक का नाम है ड्यूक, ड्यूक ऑफ एथेंस, ठीक है, नाम उसका कुछ था, नाम याद नहीं है, ठीक है। तो उसके पास जाता है मामला, then समझाने की कोशिश करता है। तो उन लोगों ने डिसाइड किया कि हम लोग इस जगह को ही छोड़ देते हैं, क्यों ना इस जगह को छोड़ दें ताकि जो है इस लॉ हम पर इफेक्ट ही ना करे। और जाते हैं और फाइनली जंगल में पहुंचते हैं। फिर जंगल में एक और स्टोरी यहाँ पर मिलती है, वहाँ कुछ रस्टिक्स हैं जो कि ड्यूक की मैरिज पर, ड्यूक और क्वीन ऑफ अमेजन, उनकी मैरिज पर प्ले करने के लिए एक प्ले का प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। और उसी जंगल में कुछ फेरीज आई हुई हैं, फेरी, फेरीज का किंग जो है ओबरान है, फेरीज की जो क्वीन है टिटेनिया है, उसमें एक और कैरेक्टर है बहुत स्विफ्ट कैरेक्टर जिसको पक कहते हैं, ठीक है, उसका नाम है रॉबिन गुड फेलो पक, ठीक। और जो रस्टिक्स है उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, that is जो रस्टिक्स है उसमें जिसका सिर जो है गधे के सिर में बदल देता है, जिसके पीछे लव में पड़ जाती है लव जूस की वजह से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती। तो वहीं पर जो क्वीन है, ठीक है, तो जिससे उसकी मैरिज होनी है, वो कौन है? वो हिपोलिटा है, ठीक है, हिपोलिटा। और भी इसमें सारे कैरेक्टर्स हैं। अब आगे बढ़ेंगे, टाइटस एंड्रोनिकस, ठीक है, ये ब्लडी ट्रेजिडीज़ में से एक है विलियम शेक्सपियर की। इसमें अगर कैरेक्टर्स की बात की जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स कैरेक्टर टाइटस है, ठीक है, टाइटस एंड्रोनिकस। उसकी बेटी है लवीनिया, और जो क्वीन है एक इसको जिससे वो ज़बरदस्ती मैरिज करता है वो है टेमोरा, ठीक है, क्वीन ऑफ गॉड्स। तो ये इतनी सी इंपॉर्टेंट बात हुई। आगे देखेंगे हम लोग मच एडो अबाउट नथिंग, ये विलियम शेक्सपियर के अर्ली प्लेज में से एक है, और इसमें ये एक तरीके का स्लैपस्टिक कॉमेडी या कॉमेडी ऑफ एरर है, जिसमें जो मेन कैरेक्टर्स हैं Benedick, Beatrice, Don Pedro, John Don John and Claudio, Hero. Hero इसकी मेन फीमेल प्रोटैगनिस्ट है, एंड डॉगबेरी। डॉगबेरी के नाम पर इस एक जो टर्म है वो कॉइन किया गया है डागबेरिज्म, जो कि सिमिलर है मेलाप्रोपिज्म से, ठीक है। Dogberryism and malapropism. Dogberryism berism is coined by, coined on the character of Dogberry and is actually a mistaken use of words, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोगों ने किया, आगे बढ़ते हैं। नंबर फोर, चौथा क्वेश्चन है हु सेड। तो यहाँ पर आपको आंसर समझ आ गया होगा। आंसर जो है ये अगर इस इसको देख करके कंफ्यूज हो तो आंसर आपका ये है Midsummer Night's Dream. Midsummer Night's Dream में जो क्वीन है उसका नाम है हिपोलिटा, ठीक है। कौन सी क्वीन? जो फेरीज हैं उन्हीं की जो क्वीन है। किंग का नाम है, फेरी किंग का नाम ओबेरन और फेरी क्वीन जो है उसका नाम टिटेनिया है, और जो ड्यूक है और दूसरी जिससे उसकी मैरिज होनी है हिपोलिटा, ठीक है। ड्यूक ओबर ड्यूक का नाम याद नहीं है, हिपोलिटा एंड ड्यूक, उनकी मैरिज होनी है, ठीक है। Hippolyta, Oberon, Titania, Robin Goodfellow, Puck, ये सारे नाम आपको याद रखने हैं। आगे बढ़ेंगे। Who said unmarried man are best friends, best master, best servants, ठीक है। ये एक कोटेशन है, फैंटास्टिक कोटेशन। अच्छा, आपको इनमें से देख करके क्या लगता है कौन ऐसी बातें कह सकता है? ये बात फ्रांसिस बेकन ने कही, क्योंकि ऐसे कोट्स फ्रांसिस बेकन ही लिखता है, ठीक है। और उसका एक ऐसे था of marriage and happy life, single life, of marriage and single life, ठीक है। अपने इस ऐसे में इन्होंने ये बात कही। इसके अलावा इन्होंने बहुत सारे एसेज लिखे, कितने? फिफ्टी एट एसेज, ठीक है, जो कि तीन बार में पब्लिश हुए थे, दस, अट्ठाईस एंड फिफ्टी एट, ठीक है। ये तरीके से पब्लिश हुए थे। इनके और भी वर्क्स हैं, बाद में चर्चा करेंगे। एंड नेक्स्ट है ड्राइडन, पोप, अलेक्जेंडर। अच्छा, पोप से याद आया कि पोप ने बेकन को कहा था द मीनेस्ट, द ब्राइटेस्ट, एक मिनट, कोट क्या था? The brightest and meanest of mankind, इस तरीके से था, तीन वर्ड यूज़ किए थे, ठीक है। और Pope was another poet that was important in first part of the eighteen century, ठीक है, जिसको एज ऑफ पोप कहते हैं या फिर न्यू ऑगस्टन एज कहते हैं, न्यू क्लासिकल एज कहते हैं। तो वहाँ पोप इंपॉर्टेंट था। And Pope has written lot of works, specially well versed in heroic couplets. Heroic couplet में इन्होंने अपने सारे वर्क्स लिखे हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। Doctor Johnson also writer in एटीन सेंचुरी, ठीक है, and he is known for his best work of criticism and he is known for his dictionary. Dictionary was published in 1755, ठीक है, इंपॉर्टेंट वर्क है। इनके अदर इंपॉर्टेंट वर्क्स में आप अगर देखें तो डिक्शनरी 1755 और उसके बाद lives of poet, live lives of, ठीक है, लाइव्स ऑफ पोइट्स, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट वर्क है। पोप के अगर इंपॉर्टेंट वर्क्स की बात किया जाए तो essay on criticism, essay on man, Mashih 1712 में पब्लिश हुई थी, and rape of the lock, essay on man, essay on criticism, ये सारे वर्क्स, डंसियाड, ये सारे जो है पोप के बहुत फेमस वर्क्स हैं। ड्राइडन के वर्क्स की बात किया जाए तो द वाइल्ड गैलेंट, ठीक है, rival ladies, Indian queen, Indian emperor, ठीक है, औरंगजेब, ऑल फॉर लव, ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क हैं। पोइट्री में देखा जाए तो ड्राइडन का तो मैकफ्लैकनू और एब्सलॉम एंड एकिटोफेल बहुत ही फेमस सटायर्स हैं इनके। इसके अलावा मेडल, ठीक, और एक आ, बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है जिसको कहते हैं Astrea Redux, that was written on the restoration of monarchy of Charles second. Charles second की रेस्टोरेशन ऑफ मोनार्की पर जो कि इन्होंने लिखा था वो बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, दैट इज एस्ट्रिया रेडक्स। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, नंबर फाइव। हमें लगता है कि दस क्वेश्चन में ही आज की क्लास भी एक घंटे की हो जाएगी और एक घंटे से ज़्यादा लंबी क्लास हम लोग नहीं करने वाले हैं। रीज़न, एक घंटे से ज़्यादा लंबी क्लास हो जाएगी तो हमें अपलोड करने में बहुत प्रॉब्लम होगी। सो नेक्स्ट देखते हैं, there is a providence in the fall of sparrow, ये यहाँ भी डबल कोट होना चाहिए। There is providence in the fall of sparrow, ठीक है, अकर्स इन, किस वर्क से लिया गया ये कोटेशन है। There is a providence in providence in the fall of sparrow. Sparrow, अब यहाँ पर जरा देखें, आपको लिखा वर्क्स क्या क्या दिया है। एक दिया है अ फेयरवेल टू आर्म्स, ये नॉवेल है, ठीक है, और ठीक है अर्नेस्ट हेमिंगवे का, अर्नेस्ट हेमिंगवे का नॉवेल है, पब्लिश हुआ था 1929 में। किसने लिखा? अर्नेस्ट हेमिंगवे, अर्नेस्ट हेमिंगवे, ठीक है। और अर्नेस्ट हेमिंगवे का दूसरा अगर सबसे इंपॉर्टेंट वर्क की बात किया जाए, the old man and sea, the old man and the sea, ठीक है। इसका आप ईयर ऑफ पब्लिकेशन अगर आप नोट करें तो 1952, 1952, ठीक है। और ये जो मिस्टर अर्नेस्ट हेमिंगवे हैं इनको नोबेल मिला था इन द ईयर 1954, इसी, अ, जो man the old man and the sea है, इसी नॉवेल के लिए इनको दिया गया था नोबेल प्राइज़, ठीक है। War and peace famous work है, ठीक है, that was written by Leo Tolstoy. किसने लिखा था? लियो टॉल्स्टॉय, और ईयर था 1869, 1869 का नॉवेल है, ठीक है, लियो टॉल्स्टॉय का। ये फेयरवेल टू आर्म्स किसका है? अर्नेस्ट हेमिंगवे, ठीक, अ, 1929। इसके बाद किंग लियर और हैमलेट दोनों किसने लिखे? विलियम शेक्सपियर, ठीक है, विलियम शेक्सपियर के प्लेज हैं दो के दोनों, और हैमलेट, किंग लियर दोनों ग्रेट ट्रेजिडीज में है, फोर ग्रेट ट्रेजिडीज में से ये आते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि इनमें से किस में आता है। जो हैमलेट है, हैमलेट के एक्ट फाइव, एक्ट फाइव सीन टू, ठीक है, यहीं पर एक सललकी आती है जिसमें, अ, ये लाइन आती है, there is providence in the fall of sparrow, ठीक है। कौन कहता है? हैमलेट कहता है in the play Hamlet in the act 5 scene 2, ठीक है। और इसी के आगे की एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है जिसको कहते हैं the readiness is all, the readiness is all, ठीक है। तो अब यहीं से आपको एक लाइन और याद रहनी चाहिए, अ, जिसको कहा जाता है कि द राइपनेस इज ऑल, ठीक है, द राइपनेस, ठीक है, इज ऑल। अब कहेंगे ये कहाँ की लाइन है भैया? ये लाइन है किंग लियर की, ठीक है। कौन कहता है इसको? किंग लियर कहता है। किंग लियर की लाइन है ये, द राइपनेस इज ऑल, ठीक है। दोनों विलियम शेक्सपियर के प्लेज हैं। क्लियर? आगे बढ़ेंगे, नंबर 6 क्वेश्चन है, where does this line occur. Line क्या है? Full fathom five thy father lies. ये हमने, अ, शुरुआत के ही क्वेश्चन में जहाँ पर हम लोग डिस्कस कर रहे थे, अ, ये कहाँ गया, ये जहाँ हम लोग डिस्कस कर रहे थे यहीं हमने बताया कि ये एरियल के सॉन्ग की लाइन है, जिस, अ, सॉन्ग को गा करके एरियल फर्डिनेंड को, अ, मिरांडा के पास तक लाता है, ठीक है। तो आपको आंसर मिल गया होगा कि कहाँ की लाइन है, विलियम शेक्सपियर के प्ले टेम्पेस्ट की, ठीक है। इतने से आपका काम चल सकता है। और फुल फैदम 5, और यहाँ पर एक जो सबसे ख़ास बात है कि फुल फैदम 5 ये एक एलिट्रेशन है, ठीक है, और ये डिवाइस इसमें यूज़ की गई है। आंसर इसका टेम्पेस्ट हो जाएगा, ठीक। और Taming of the Shrew William Shakespeare का है, ट्वेल्थ नाइट विलियम शेक्सपियर का है, विंटर्स टेल विलियम शेक्सपियर का है, और सब ये तीन की तीनों भी कॉमेडीज़ हैं विलियम शेक्सपियर की। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन है John Webster wrote Westward Ho and Northward Ho in collaboration with. ठीक है, आपको याद हो कि जो 1999 में, सॉरी 1699 में एक वार ऑफ थिएटर्स था। वार ऑफ थिएटर्स क्यों? Because कि एक जो डायरेक्ट सटायर था वो बैन कर दिया गया था, बिशप्स बैन इसको कहा जाता है। बिशप्स बैन की वजह से जो डायरेक्ट सटायर्स थे वो बैन कर दिए गए थे। तो लोगों ने क्या किया, जो राइटर्स थे वो एक दूसरे को प्लेज के थ्रू सटायर करना शुरू किए थे, प्लेज के थ्रू क्रिटिसाइज करना स्टार्ट किया। तो वहाँ पर एक आ, दो ग्रुप्स बट गए। उन दो ग्रुप्स में एक लंबा वार चला था, वार ऑफ थिएटर्स उसको कहते हैं, मीन्स कि प्लेज के थ्रू वो एक दूसरे राइटर्स को क्रिटिसाइज करते थे। तो उसी सीरीज़ के दो वर्क्स हैं, वेस्टवर्ड हो और नॉर्थवर्ड हो। ठीक है, ठीक है, किसकी कोलेबोरेशन में दोनों लिखे गए थे? जॉन वेबस्टर ने लिखे थे in collaboration with Thomas Dekker. ठीक है, थॉमस डेकर के कोलैबोरेशन में इन्होंने लिखा था। ये दोनों वर्क वेस्टवर्ड हो और नॉर्थवर्ड हो, थॉमस डेकर और जॉन वेबस्टर ने लिखे थे। ठीक है, और बाकी ये जितने राइटर्स में दिख रहे हैं आपको, Beaumont and Fletcher, Ben Jonson and Thomas Middleton, ये सारे के सारे उसी थिएटर ऑफ वार से रिलेटेड थे। थॉमस डेकर, जॉन वेबस्टर के साथ ये दोनों वर्क्स लिखे। आगे बढ़ेंगे। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following Latin books of Bacon is on the new logic or inductive method of reasoning. ठीक है, कि ये जो बुक्स हैं, पहली चीज़ तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट मिल गया कि ये सारी की सारी बुक्स जो है किसकी हैं, बेकन की है। कौन सी? डी आर्गुमेंटिस साइंटिकम, ठीक है, दी आर्गुमेंट्स ऑफ साइंस जिसका मीनिंग होता है। दूसरा है नोवम ऑर्गेनम, ठीक है, नाइनटीन सॉरी सिक्सटीन ट्वेंटी और ये सिक्सटीन ट्वेंटी थ्री है। और इंस्टोरेशियो मैग इंस्टोरेशियो जो है ये भी सिक्सटीन ट्वेंटी थ्री है, इसी इसी बुक का पार्ट है। एंड सिल्वा सेल्वरम ये सिक्सटीन ट्वेंटी सेवन में पब्लिश हुई थी। ये सारे के सारे जो वर्क्स हैं ये बेकन के हैं और इनमें से किसमें ये जो इंडक्टिव मेथड ऑफ रीजनिंग की बात की गई है या न्यू लॉजिक की बात की गई है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो जो नोगम नोवम आर्गेनम लिखा है इन्होंने सिक्सटीन ट्वेंटी में, ठीक है, तो वो जो है आंसर आपका हो जाएगा। इसी में इन्होंने इंडक्टिव लर्निंग की बात की, इंडक्टिव मेथड ऑफ रीजनिंग की बात की। जो हम लोग इंडक्टिव एंड डिडक्टिव मेथड पढ़ते हैं, साइंटिफिक मेथड जिसको कहा जाता है, तो उनमें से जो इंडक्टिव मेथड है उसकी बात फ्रांसिस बेकन ने अपने नोवम आर्गेनम में की थी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which human trait is specially hit upon by Ben Jonson in the Alchemist? भाई बेन जॉनसन का फेमस प्ले है द अल्केमिस्ट, और अल्केमिस्ट में किस ह्यूमन ट्रेट को इन्होंने हिट किया है? ठीक है, तो आपको याद हो कि जो अल्केमिस्ट है that is related to alchemy, और उसमें जो कैरेक्टर्स हैं, ठीक है, जो मिस्टर लविट हैं वो अपना घर छोड़ करके जाते हैं ड्यू टू पैंडमिक। ठीक है, अब क्वेश्चन यहाँ पर ये भी बनता है किस पैंडमिक की वजह से वो छोड़ कर गए थे। He left his house in charge with his servant. ठीक है, और due to the pandemic of, sorry not pandemic, due to epidemic of plague, plague की वजह से वो अपना घर छोड़ करके चले गए थे, और जो जिस सर्वेंट के चार्ज में उसको घर छोड़ करके गए थे वो दूसरे अपने फ्रेंड्स के साथ मिल करके वहाँ पर अल्केमी स्टार्ट किया और लोगों को खूब ठका था। तो यहाँ पर जो ह्यूमन ट्रेट है, जो ह्यूमन क्वालिटी है, जिसको उसने उसने क्रिटिसाइज़ किया है, जिसको उन्होंने हिट किया है, वो है ग्लोबलिटी। ठीक है, ग्लोबलिटी ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। और रिमेनिंग बहुत ज़्यादा यहाँ पर डिस्कशन हम लोग नहीं करेंगे और आज के आखिरी क्वेश्चन पर बढ़ेंगे। आज पहली क्लास है, केवल और केवल हम लोगों ने दस क्वेश्चन डिस्कस किए और नेक्स्ट क्लासेस से नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस भी ज़्यादा होंगे, टाइम भी थोड़ा सा ज़्यादा होगा, बट I think कि एक घंटे से ज़्यादा लंबी क्लासेस नहीं होंगी, लेकिन कम से कम एक घंटे की क्लासेस आगे से आपको मिलेंगी और एक घंटे होंगे तो निश्चित रूप से नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस भी ज़्यादा होंगे और अलग-अलग तरीके से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, अलग-अलग तरीके से टॉपिक्स मिलेंगे। तो उम्मीद करूंगा कि ये बहुत ही बेनिफिशियल वर्क होगा आपके लिए। अगर मैं कर सका तो एक एक दिन में चार चार पाँच पाँच क्लासेस मैं कर दूंगा, तीन तीन क्लासेस कर दूंगा, ताकि आपका मैक्सिमम बेनिफिट हो, मैक्सिमम चीज़ें आपकी कवर हो। बट देखते हैं कितना कर पाते हैं हम लोग। तो आखिरी क्वेश्चन है आज का, Shakespeare's Venus and Adonais is based on Marlowe's. तो आपको याद हो कि वीनस एंड अडोनी शेक्सपियर की थ्री लॉन्ग पोएम्स में से एक है। तो it was based on Hero and Leander by Christopher Marlowe. Christopher Marlowe की पोएम है हीरो एंड लिएंडर, इसी पर बेस्ड जो है ये पोएम है, ठीक है, जो कि वीनस एंड अडोनी है, विलियम शेक्सपियर ने लिखी है, वो मार्लो की पोएम हीरो एंड लिएंडर पर बेस्ड है। ठीक है, तो ये थी इतनी सी बात। अच्छा, आगे देखेंगे ट्रेजेडी ऑफ डीडो, ये भी प्ले है किसका, मार्लो का। दी पैशनेट शेफर्ड, ये एक जो है पैशनेट शेफर्ड एक मैगजीन थी।
नहीं नहीं, पैशनेट शेफर्ड कोई वर्क है ना, पैशनेट पिलग्रिम थी वो मैगजीन जिसमें विलियम शेक्सपियर के सॉनेट्स पब्लिश हुए थे। There after जो है मैसाकर ऑफ पेरिस, ये भी अदर वर्क है, इन सब पर चर्चा होगी आगे। आज के लिए बस इतना। तो अभी आपका काम सिर्फ इतना है कि इनको उन स्टूडेंट्स तक शेयर कर दें जो UGC NET देने जा रहे हैं, इनके लिए ये काम का है, किन के लिए काम का है मैंने पहले बता दिया। तो अगर जैसा जैसा आपका रिस्पांस बढ़ता जाएगा वैसे वैसे मेरी क्लासेस बढ़ जाएंगी, बढ़ती जाएंगी, मेरा एफर्ट उतना बढ़ता जाएगा, क्योंकि आपका जो थोड़ा सा खांसी आ रही है, मैं और उस खांसी के बीच में रिकॉर्डिंग भी ऑफ नहीं कर पाया। तो देखिए आपका जितना बेटर रिस्पांस होगा, जितना बेहतरीन रिस्पांस आपका होगा, उतना बेहतरीन जो है हमारा एफर्ट बढ़ता जाएगा और उम्मीद करेंगे कि इससे आपको बेनिफिट होगा। Thank you. साथ ही साथ आपको ये क्लासेस ऐप पर भी अवेलेबल होंगी, आप डाउनलोड करिए गूगल प्ले स्टोर से English Yogi ऐप। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई क्लास में। नमस्कार, जय हिंद।